नमस्कार बच्चों, मैं Sangita Bhalerao मैडम, कक्षा सातवीं गणित सेतु अभ्यासक्रम, इसका आज अट्ठाईसवां दिन है, यानी स्वाध्याय क्रमांक अट्ठाईस, ये आज हम लोग हल करने वाले हैं। देखो, स्वाध्याय क्रमांक अट्ठाईस में घटक है समीकरण और उपघटक है समीकरण तैयार करना। तो देखो, सबसे पहले समीकरण किसको कहते हैं? तो देखो, आप लोगों ने दुकान में जाने के बाद, दुकान जाने के बाद जहाँ पर कोई भी चीज़ खरीदने के लिए हम लोगों को वो गिन कर लेनी पड़ती है, यानी उसको नाप कर लेना पड़ता है। तो उसलिए, इसीलिए दुकानदार दुकानदार के पास तराजू होता है। तराजू में क्या करता है, वो एक पलड़े में बाट बाट रखता है और दूसरे पलड़े में जो चीज़ लेनी है हमें वो रखता है। और वो दोनों पलड़े जब समान हो जाते हैं, यानी बैलेंस हो जाते हैं, तभी वस्तु जो है वो हम लोगों को दी जाती है। तो इस तरह से दोनों पलड़े जब समान होते हैं उसको समीकरण का कहते हैं। अभी ये समीकरण तैयार किस तरह से करना है और ये समीकरण हल भी किस तरह से करना है, ये आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले देखेंगे समा, समीकरण तैयार करना। देखो, समीकरण तैयार करने के लिए इंग्लिश अंग्रेजी अक्षरों का उपयोग किया जाता है, लेकिन वो भी छोटी लिपि वाले अक्षर जो होते हैं, स्मॉल लेटर्स जो होते हैं, एक एक से लेकर जेड तक, इन अक्षरों का उपयोग करके हमें ये समीकरण तैयार करना है। देखो, यहाँ पर कुछ उदाहरण मैंने करके दिखाए हैं। इन्हीं उदाहरणों को अच्छी तरह से समझकर आपको जो भी दिया जाएगा वो आप लोगों को हल करना है। पहला है उदाहरण, एक संख्या का दुगना आठ है। देखो, अभी यहाँ पर एक संख्या मतलब जो संख्या हमें मालूम नहीं उसके बदले हमें यहाँ पर अंग्रेजी स्मॉल अक्षरों का उपयोग करना है। और यहाँ पर दुगना, दुगना यानी क्या, दो गुना, दो से गुना, दुगना यानी दो से गुना। तो देखो, एक संख्या का दुगना आठ है, तो इसीलिए हल कैसे करना, देखो एक संख्या एक्स मानो। देखो यहाँ पर स्मॉल एक्स लिखा है मैंने, स्मॉल एक्स मतलब छोटी लिपि का एक्स लिखा है, और वो एक संख्या जो है जो हमें मालूम नहीं उसके बदले हमें अक्षर का उपयोग करना है, इसलिए एक संख्या एक्स मानो। इसीलिए एक संख्या का दुगना, दुगना मैंने बोला कि दो से गुना, इसलिए एक्स गुना दो बराबर आठ। तो इस तरह से ये समीकरण तैयार हो गया, एक्स गुना दो बराबर आठ यानी दो एक्स बराबर आठ, दो एक्स मतलब दो गुना एक्स मतलब दो एक्स, दो एक्स बराबर आठ। तो इस तरह से ये समीकरण तैयार हो गया। दूसरा एक गणित देखो, किसी भी संख्या को एक से गुना करने पर गुना गुणनफल वही संख्या आती है, ये नियम है। अभी इस नियम को भी हम लोग अक्षर में लिख सकते हैं। कैसे लिख, अक्षर का उपयोग करके लिख सकते हैं, कैसे देखो, किसी भी संख्या को एक से गुना करने पर गुणनफल वही संख्या आती है। तो देखो हल कैसे करना है, एक संख्या ए मानो, मतलब जो संख्या हमें मालूम नहीं उसके बदले में हम लोग यहाँ पर अंग्रेजी स्मॉल अक्षर मानेंगे, ए मानो। तो इसलिए किसी भी संख्या को मतलब ए को, किसी भी संख्या मतलब ए, ए को किस किस से गुना करना है, एक से गुना करना। तो एक से गुना किया, ए गुना एक किया तो उत्तर क्या आता है, गुणनफल वही संख्या आती है। वही संख्या मतलब क्या, ए वही संख्या, तो वही संख्या आएगी। तो इसलिए ए गुना एक बराबर ए, इस तरह से ये समीकरण तैयार हुआ। उसके बाद तीसरा है, देखो किसी भी दो संख्याओं का योगफल और वही दो संख्याओं का आ, क्रम बदलकर आने वाला योगफल समान होता है। अब ये भी नियम है, देखो किसी भी दो संख्याओं का योगफल और वही दो संख्याओं का क्रम बदल कर आने वाला योग, योगफल समान होता है। अभी देखो किसी भी दो संख्याओं के लिए हम लोग ए और बी ये अक्षर मानेंगे, मतलब किसी भी दो संख्या के लिए ए और बी ये दो अक्षर मानेंगे। इसीलिए किसी भी दो संख्याओं का योगफल यानी ए जोड़ बी, ए और बी का योगफल बराबर बी और जोड़ ए, मतलब उनका क्रम बदल दिया, बी जोड़ ए किया तो भी दोनों का योगफल समान रहेगा, यानी ए जोड़ बी बराबर बी जोड़ ए। तो ये इस तरह से समीकरण तैयार हो गए। तो इस तरह से ये समीकरण तैयार करने के बाद अभी हमें अक्षर का उपयोग करके इस तरह से जानकारी लिखनी है। प्रश्न है, अक्षर का उपयोग करके निम्नलिखित जानकारियां लिखो, मतलब जैसे मैंने ऊपर करके दिखाया वैसे आपको यहाँ पर करना है। पहला है किसी संख्या तथा तीन का योग, योग मतलब योगफल, किसी संख्या के बदले आप लोग कोई भी अक्षर मान सकते हैं, और तीन इनका योगफल। दो, किसी संख्या में से ग्यारह घटाने पर प्राप्त होने वाला शेष, यानी किसी संख्या में से ग्यारह घटाने का, तो ये शेष। तीसरा है पंद्रह और किसी संख्या का गुणनफल, तो किसी संख्या मतलब कोई भी संख्या लेने, मतलब कोई भी अक्षर लेने का और उसको और पंद्रह का गुना करने का। चौथा है किसी संख्या का चौगुना चौबीस है, चौगुना मतलब क्या, चार से गुना, तो किसी संख्या का चौगुना मतलब समझ कोई भी संख्या मतलब अक्षर लेने का है उसका चार गुना चार करने का है और बराबर आएगा चौबीस। तो इस तरह से आप लोगों को ये वीडियो देख मैंने आपको समझाया है और मुझे लगता है कि आपको समझ में आया होगा, तो आप लोग ये चारों गणित जो है वो हल कर सकते हैं।